नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रोहित। जब से अफगानिस्तान में Taliban का शासन आया है, भारत ने दिल खोलकर अफगानिस्तान की मदद की और कर भी रहा है। चाहे वो दवा हो, कोविड टीका हो, गेहूं की खेप हो या पहली बार राजदूत कार्यालय खोलने की बात हो, भारत ने आगे आकर अफगान लोगों की लगातार मदद की। इसके साथ ही साथ भारत पुराने समय से ही अफगान लोगों की मदद करता आ रहा है। वहीं अफगान लोगों के दिल में Pakistan के लिए झूठा, मक्कार, फरेबी, लूट खसोट करने वाला देश है, क्योंकि Pakistan सिर्फ अफगानिस्तान को आगे रखकर अपना काम चलाता है। लेकिन अब वो भी Pakistan की आमदनी खत्म हो गई है, क्योंकि अमेरिका था तो पैसा उन्हें मिल जाता था और अब अमेरिका चला गया तो Pakistan को भीख में पैसा मिलना बंद हो गया। इसी को देखते हुए अफगान जनता काफ़ी नाराज है और Pakistan से नफरत करती है, जबकि भारत से प्यार इसलिए करती है कि भूख से फड़फड़ा रहे अफगानियों को भारत रोटी देता है, दवा देता है और प्यार भी भेजता है। इसी का नतीजा है कि जब एक सर्वे कंपनी ने सर्वे किया तो 69% लोगों ने भारत के लिए अपने दिल खोल दिए और Pakistan के खिलाफ बद्दुआएं देने लगे। सर्वे कंपनी को अफगान लोगों ने कहा कि अमेरिका के गलत समय पर अफगानिस्तान से निकलने के चलते Pakistan और चीन को मौका मिला। इन दोनों देशों ने चीन को प्रोत्साहित किया ताकि वो अफगानिस्तान पर कब्जा जमा सकें। लेकिन अफगानिस्तान में भारत के गहरे रणनीतिक हित हैं और उसने बड़े पैमाने पर निवेश किया है। अफगानिस्तान और भारत के ऐतिहासिक और सांस्कृतिक संबंध हैं। Pakistan की ओर से अफगानिस्तान और भारत के संबंधों को कमजोर करने के लिए कई प्रयास किए जाते रहे हैं, लेकिन इसके बाद भी ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। यहां तक कि अफगानिस्तान की सत्ता पर काबिज Taliban ने भी भारत से संबंधों को सुधारने की अपील की है। एक जानकारी के मुताबिक अफगानिस्तान को सबसे ज्यादा मदद देने वाले देशों में भारत का 5वां स्थान है। भारत की ओर से अफगानिस्तान को 3 अरब डॉलर की मदद मिली है। भारत ने अफगानिस्तान में इंफ्रास्ट्रक्चर को विकसित करने के साथ ही साथ मेडिकल स्टाफ और खाद्यान्न तक में मदद की। यही नहीं, अफगानिस्तान की नई संसद को भी भारत ने ही तैयार किया, जिसे पिछले दिनों गिफ्ट किया गया था। इसके अलावा बड़ी संख्या में अफगानी नागरिक इलाज के लिए भारत आते रहे हैं। वहीं भारतीय कॉलेजों और यूनिवर्सिटीज में भी अफगानियों की अच्छी खासी संख्या रही है। देहरादून स्थित इंडियन मिलिट्री एकेडमी में भी अफगानी कैडेट ट्रेनिंग लेते रहे हैं। अफगानिस्तान पर Taliban के कब्जे के बाद भी भारत ने बड़े पैमाने पर उनकी मदद की, बड़ी मात्रा में गेहूं भेजा। भारत की ओर से अफगानिस्तान जिस तरीके से खाद्यान्न भेजा गया, उसके बाद अफगानिस्तान ने भी भारत का शुक्रिया कहा था। तो इसी वजह से अफगान जनता ने भारत के लिए अभी भी प्यार बरसाया है। सर्वे में शामिल 78% लोगों का कहना है कि पिछली सरकार भी भ्रष्ट थी और विदेशों से आई मदद आम लोगों तक नहीं पहुंच पाती थी। इनमें से 72% लोगों का कहना है कि स्थानीय नेताओं के भ्रष्ट होने के चलते ही Taliban को देश पर कब्जा करने का मौका मिला और आज सभी इसका अंजाम भुगत रहे हैं। तो आप समझ गए होंगे कि अफगान जनता ने क्यों भारत पर इतना प्यार लुटाया है और Pakistan को वो क्यों गाली दे रहे हैं।